जय श्री कृष्णा, राधे राधे। श्रावण के महीने में भगवान शिव पृथ्वी लोक पर विराजते हैं, पूरे परिवार के साथ शिवालय में रहते हैं। माँ पार्वती, भगवान गणेश, कार्तिकेय जी महाराज और नंदी जी महाराज के साथ। तो इसीलिए सावन के महीने में शिव की विशेष कृपा पाने के लिए एक लोटा जल और एक belpatra इतना ही काफी है। महादेव शंकर शिव शंभु को प्रसन्न करने के लिए भक्तजन कोशिश में डूब जुट जाते हैं और शिवलिंग पर गंगा जल के साथ साथ belpatra भी अर्पित करने का विधान है। तो belpatra तोड़ने के, चढ़ाने के कुछ खास नियम हैं, तो चलिए जानते हैं। देखिए, सावन के महीना में जो भगवान शिव है ना, उनको प्रसन्न करने के लिए belpatra जरूर अर्पित करना चाहिए। अगर आपके पास सुविधा नहीं है तो आप चांदी का belpatra छोटे-छोटे भी मिलते हैं, आपको पचास सौ रुपये में मिल जाएगा, एक लेकर चले आइए और वो तो आपको पूरा आजीवन चलेगा, तो उसी को व्यवहार करें। देखिए, belpatra को संस्कृत में बिल्वपत्र कहते हैं और भगवान शिव को ये बहुत प्रिय है। मान्यता है कि belpatra और जल से भगवान शंकर का मस्तिष्क शीतल रहता है और पूजा में इसका प्रयोग करने से वो जल्दी प्रसन्न होते हैं। हमारे धर्म शास्त्रों में कुछ नियम हैं belpatra तोड़ने के भी और अर्पित करने के भी। तो belpatra तोड़ना है, तोड़ने के नियम है। देखिए, जैसे कि चतुर्थी तिथि यानी हर महीने का चौथा दिन, अष्टमी तिथि, नवमी तिथि, चतुर्दशी तिथि और अमावस्या तिथि को संक्रांति के समय सोमवार के दिन belpatra भूलकर भी मत तोड़िए, वरना शिव भी नाराज होंगे और वो belpatra आपको पुण्य फल भी नहीं देगा। क्योंकि belpatra भगवान शिव को सबसे प्रिय है, इसीलिए इन तिथियों को ना तोड़कर पहले से तोड़कर रख लें। शास्त्र तो ये भी कहता है कि अगर नया belpatra ना मिले तो किसी दूसरे का चढ़ाया हुआ belpatra उठाकर धोकर आप इस्तेमाल कर लें, तो उतना ही आपको फल मिलता है। अब जो belpatra हैं, टहनी से चुन चुन कर सिर्फ belpatra ही तोड़िएगा, कभी भी पूरी टहनी मत तोड़िएगा। यानी कि आपने देखा होगा टहनी में थोड़ा सा मूठ होता है, गांठ टाइप का मोटा सा, उसको हटा देना है आपको तोड़कर बहुत सावधानी से। और belpatra तोड़ने से पहले और बाद में वृक्ष को प्रणाम जरूर करें, क्योंकि महादेव यानी शिव जी को जो belpatra है वो हमेशा उल्टा ही अर्पित किए जाते हैं, यानी जो पत्ता है उसका चिकना भाग शिवलिंग के ऊपर रहेगा। और एक बात हमेशा याद रखिए कि belpatra में चक्र और वज्र नहीं होना चाहिए और belpatra में कम से कम तीन पत्ते जरूर हों। तीन से लेकर ग्यारह पत्ते तक होते हैं, जितने ज़्यादा पत्ते होंगे उतना ही अच्छा है। अगर आपको ज़्यादा पत्ते मिल जाते हैं तो शिव जी को अर्पित करने के बाद उठाकर उसको सुखाकर संभाल कर रख लें, ये जीवन में खुशियाँ बढ़ाता है। और अगर belpatra ना हो तो बेल के वृक्ष का दर्शन ही कर लें, उससे भी पाप नष्ट हो जाते हैं। दूसरे का चढ़ाया हुआ belpatra का कभी अनादर ना करें।
चलिए आप जानते हैं कि belpatra में क्या लिखें और कैसे लिखें। देखिए, सबसे पहली बात, जब आप शिव जी को अर्पित करने के लिए belpatra लेकर आएंगे तो उसको आप फ्रेश कर लें। आपके पास जितना भी belpatra है, पाँच, ग्यारह, इक्कीस, एक सौ आठ, एक भी है तो भी चलेगा। अब इस पर चंदन घिस लें, सफ़ेद चंदन, लाल वाला नहीं। इससे आप डंठल, belpatra के डंठल के सहारे ही राम लिख सकते हैं। राम इसलिए क्योंकि राम जी को वो उनके आराध्य हैं, शिव जी के। भगवान श्री हरि शिव जी को भजते हैं और शिव जी श्री हरि को, तो राम शब्द वो हमेशा ही जपते हैं। तो राम लिखिए, या फिर आप तीनों पत्ते पर जैसे ओम नमः शिवाय है वो लिख दीजिए। इससे भी आपके जीवन की परेशानियां समाप्त होती है और आप विधि पूर्वक उन्हें अर्पित करें। हम आपसे विदा लेंगे। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपनों से शेयर कीजिए। धन्यवाद।